हेलो वेलकम इने के इस्टेटी 1024 मैं हूँ अरुन कुमार यादो और ये है क्लास 12 की एक्सरसाइज 7.2 जिसका कॉस्चन नमबर 6 देखते हैं सबते पहले कॉस्चन नमबर 6 में हमें इंटिग्रेट करना है अंडरूट AX प्लस B को ठीक है माल लेते हैं इसको I के बरावर ठीक है ये पूरी की पूरी एक्सरसाइज जो है वो सब्स्टिट्यूशन मेथड़ पे बेस है तो इसमें हम कुछ ना कुछ सब्स्ट्यूट करते हैं तो यहा यहां पर अगर आप इसको डिफ्रेंसियेट करोगे तो इसकी वैलू जाएगी ए ठीक है और डी एक्स ठीक है जो बी है उसकी डिफ्रेंसियेशन होगे जीरो क्योंकि बी क्या एक कॉंस्टेंट है इस इकल लो कि इतना आ गया डी टी तो यहां पर हमें मिल गया ADX की वैलू निकाल लो DX की वैलू आ जाएगी DT डिवाइड बाई A चला जाएगा डिवाइड में ठीक है तो यहां से I की वैलू हो गया I की वैलू हो गई उपर से आप 1 ले सकते हो common और नीचे से A आ गया ठीक है तो यहां पर बचा अंडर रूट यहां पर बचा अंडर रूट T अंडर रूट T को आप रिसकते हो T raise to the power 1 by 2 ठीक है इन्टू में क्या है या DT अब आप जानते हैं ठीक है integration of X raise to the power N क्या होता है X raise to the power N plus 1 divide by N plus 1 plus में C ठीक है तो यही फोमला यहां पर लगाएंगे N की value यहां पर क्या है 1 by 2 ठीक है तो यहां से I की value में मिली 1 by A T raise to the power 1 by 2 में 1 जोड़ोगे तो आज़ेगा 3 by 2 divide by फिर से 3 by 2 plus में C तो यहां से I की value में मिल गई 1 divided by A इसको आप उपर ले जाओगे तो 2 उपर जाएगा और 3 नीचे ठीक है इन्टू में T raise to the power 3 by 2 plus में C तो यहां से हमें मिला I is equal to 2 by 2 divided by 3 into A यहां 3 A T की value आप वापिस से put कर दो ठीक है T की value क्या मानी थी हमने AX plus B तो यहां से T की जगा मैंने लिख दिया AX plus B इसकी power कितने आ गए 3 by 2 plus में क्या है C तो यह था question number 6 अब देखते है question number 7 क्या है इसका अब देखिए question number 7 में हमें integrate करना है X into under root X plus 2 with respect to DX तो यहां से आप क्या करो सबसे पहले सबसे पहले आप माल लो let X plus 2 is equal to T ठीक है तो यहां से अगर आप दोनों तरफ differentiate करोगे with respect to X तो आपके क्या मिल जाएगा DX is equal to DT तो यहां पर हमारे पास क्या आएगा I is equal to integration हो देखिए यहां पर जो X की बाद भी बाद में करेंगे under root X plus 2 है X plus 2 की जगा के आगया T ठीक है और जो DX है DX की जगा हम क्या लिख सकते हैं DT बात करते हैं इस X की क्योंकि हमने आप T में बदल ले सब कुछ तो इसे भी हम T में बदल लेंगे ठीक है तो X की value अगर आप यहां से निकालो क्योंकि यहां पर स्रिफ X है तो X की value मिल जाएगी T माइनस 2 यह 2 माइनस में चला जाएगा तो जहां पर यह X था वहां पर मैंने लिख दिया T माइनस 2 ठीक है आप देखिए यहां से क्या जाएगा I is equal to integration of T माइनस 2 को अभी आप थोड़े दर के लिए ऐसी रहने दो under root T को आप लिशकते हो T raise to the power 1 by 2 ठीक है DT अगर आप इसको अंदर multiply करें ठीक है तो I की value आपको क्या मिलने माली है integration of T into T raise to the power 1 by 2 ठीक है जब base same हो तो power add हो जाती है तो यह हो जाएगा 3 by 2 minus 2 T raise to the power 1 by 2 और बाहर क्या बचा हुआ है DT ठीक है अब आप इन दोनों को अलग-अलग integrate कर सकते हैं ठीक है पिछला वाला formula लगाके X raise to the power N वाला ठीक है तो यहां कितना हो जाएगा यह हो जाएगा T raise to the power 3 by 2 है उसमें 1 जोड़ोगे तो हो जाएगा 5 divided by 2 divided by 5 by 2 minus 2 into T raise to the power 1 by 2 है तो यह हो जाएगा T raise to the power 3 by 2 क्योंकि एक जुड़ जाएगा divide by 3 by 2 plus में क्या जाएगा C ठीक है तो यहां से I की value आपको मिल जाएगी 5 by 2 को उलट दो आप 2 उपर चला जाएगा 5 नीचे आ जाएगा जो T है उसकी value आप put कर दो ठीक है T की value हमने क्या मानी थी X plus 2 तो यहां पर T की जगा मैंने लिख दिया X plus 2 raise to the power कितना है कि 5 by 2 ठीक है minus 2 यहीं पर है 3 by 2 को उलट दो दो जाएगा 2 divided by 3 और फिर से T raise to the power 3 by 2 T की value फिर से हम put कर देंगे T की value क्या है मारे पास X plus 2 ठीक है T की value X plus 2 3 by 2 हो गया plus में क्या है C अब देखिए थोड़ा और simplify हो जागा यहां पर यह तो I की value हो गई 2 by 5 ठीक है यह तो simplify नहीं हो रहा जो पहला time है यहां पर X plus 2 5 divided by 2 minus 2 2 जा कितना हुआ 4 divided by कितना है 3 और यह X plus 2 raise to the power 3 by 2 प्लस C तो यह था question number 7 अब देखते है question number 8 का है अब देखिए question number 8 में हमें integrate करना है X into under root 1 plus 2X square with respect to DX तो यहां पर अगर आप 2X square का differentiation देखो तो आपको X कहीं न कहीं से मिल रहा है इसलिए हम क्या करेंगे 1 plus 2X square को T put करतेंगे तो यहां पर आप लिखोगे put 1 plus 2X square is equal to T और फिर दोनों तरह आप differentiate करोगे तो यहां पर 1 का दो 0 हो जाएगा इसका कितना हो जाएगा 2X square का 4X DX is equal to DT तो यहां पर हमारे पास X है और DX है तो यहां पर हम X DX की value निकाल लेंगे X DX की value हो जाएगी DT divided by 4 ठीक है तो यहां से I की value मिल गई integration of इसकी value में क्या मिली under root इसकी जगा हमने put किया है T DX की value में क्या मिल जाएगी X DX की X DX की value DT by 4 यानि DT divided by 4 तो यहां से I is equal to हो गया उपर से 1 और नीचे से 4 आप बहार लिख लो integration of under root T का मतलब कितना हुआ T raise to the power 1 by 2 DT ठीक है तो यहां से I की value हो गई 1 divided by 4 ठीक है इसमें फिर से आप formula लगा होगे X raise to the power N DX वाला तो यह हो जाएगा T raise to the power 1 by 2 plus 1 यानि कि 3 by 2 divided by 3 by 2 plus C ठीक है तो यहां से I की value हमें कितनी मिल जाएगी 1 by 4 3 by 2 को आप लिख सकते हो 2 by 3 ठीक है जब उपर जाएगा तो 2 उपर और 3 नीचे हो जाएगा और T raise to the power 3 by 2 है ठीक है T की value क्या ही है T हमारे को पास हैगा 1 plus 2X square तो यह हो जाएगा 1 plus 2X square उसकी power 3 by 2 है तो जाएगा 3 by 2 plus में C ठीक है तो I is equal to हो गया 2 एंजा 2 तो 2 जा 4 या कट गया तो 1 इंटू 1 वन आया ठीक है और यहां पर 2 आया 2 तो 3 जा कितना होगा 6 ठीक है और यह नहां क्या बचा हुआ है 1 plus 2X square raise to the power 3 by 2 प्लैस में C तो यह था question number 8 तो इस वीडियो में इतना ही अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है यह question समझ में आये है तो इस वीडियो को like करें share करें और इस चैनल को subscribe करें मिलते हैं फिर एक लिए वीडियो में तब तक के बुद बाइ